हेलो दोस्तों मेरे नाम मंकेट सिंग है और आज आपके साथ में डिस्क करने वाला हूं इस्टियो रेक्टल फोसा जिसको हम इस्टियो फोसा भी बोलते हैं तो इस वीडियो के देखेंगे कि इसकी लोकेशन काम पर है कैसे बनता है क्या-क्या इसकी बाउंडरी जोती हैं और मिड्लाइन वाला इनके बीच का जो स्पेस होता ना उसी को बोलते हैं इस चीजा रेक्टल फोसा ठीक है तो यह दो होते हैं एक आपका जो रेक्टम के राइट साइड एक आपका लेप्ट साइड तो दोनों साइड आपको कैसे इसकी बाउंडरी को समझोगे तो सब्सक्र απο 10 लेते हैं तो समझाने के लिए हैं यह दो तो यह तो आपका शील्टी प्रशीटी तो हम ग्रेल्टे लेइन चत्यार कश्कर आपका यह सब्सक्रjor comparative एनल स्विंक्टर ठीक है रेक्टम का और इसके ऊराउंड जो मसल होती है वह ती आपके लेट रहिए एनाई जो पिंक के अंदर है बलग के अंदर आपका एक अरफन स्विंक्टर है और इसके उपर जो पैरनिल बोडी यह दोनोग साग करते हैं इते हैं यह आपका ईगो वाले को ठीक है यह आपका है यह बात यह दोनों गई मीड़ लाइन में ए सब्सक्राइब दोन्ह कर अट्रेटीर ये पाहिए अपका उपर के राप था परणियल मेंप्रेंब्रेन होती है जो आपका उपर की तरफ होती है और ये वाला और पूस्की वाल रीजन हो गया आपका पोस्टीरियर यह था फोस्टीर हो गया ठीक है आपका ऊपर ये अयरे हो गया भी drugs oh ये इंट्रेज्ञ इसको लेको चल रहे है ठुल में जो उपर की तरफ क्या लेटरल साइड में यह होते हैं अकले अन्टिरीयर इंट्रीयां लेटरल होंडरी बनाते हैं अब इस टियल के इसिज फ़सा की ठीक है अन्टिरीयर आपका bridge को हीं लीटरल होगा ङुनीज नवाद करते हैं मेडियिल आपका मैंने बताए था जो आपका डिया olvid and refused digestive albums करते हैं उसके बाद आता है ये कौन सी लिकमैंट है यह लिगमैंट केके टुफरस लिगमैंट होता है वो आपका gluteus maximus muscle आपका lateral boundary बनाती है sacro tuberus ligament और आपका gluteus maximus muscle आप lateral boundary और जो आपका बीच में जो यह correction होता है इसको बोलते है over asturuses यह आपका communication होता है जो आपका दो rectal force होते हैं उनके बीच में ठीक है तो एक आपका एक infection है आपका दूसरे के अंदर रहाम से हो सकता है तो इसको बोलते हैं over asturuses ठीक है तो यह इसकी बाउंटर के बात इसके लागा दो चीज़ और बच गई apex और बेस जो बेस होता है वह आपका नीचे की तरफ मतलब skin of gluteal region form करता है और apex होता है आपका fusion of liver ni and obturator internus muscle ठीक है तो यह आपका apex base की बात हुई apex base याद रखना आपको प्रिकी तरफ निचे की तरफ बेस आपका skin of gluteal region apex आपका fusion of liver ni and आपका obturator internus muscle तो आपका यह होता है इसकी boundaries जो आपको डाइग्राम केलप से आप बना सकते हो और डाइग्राम बनाओ तो रच रहेगा तो इसको हम तीन पार्ट कर सकते हैं इस फोसा कोई तो निचे वाला पार्ट होता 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 आपका टीकर आपका शुपसा यह आपका तीन पार्ट होता है तो यह आपकी तीन पार्ट है प Nelson Half और हैंड आपका बइसकी कंटेंट है को फूंटने नाल रहती है入देल अनल का या कौन से यह होती है आप डूटन आप कनाल की कлан reflected हूते हैं इसके बाद आपका उसक में सबसें निचे आपका फैटकी यहां आपका content रहता है एक आप फुटेन लिकानल इस content और एक आपका रखना है inferior रेक्टल नव एंड वैसल जो आपका injured हो सकती है in case of इस्ट रेक्टल फोसा एपसेस के रेनेज करते हैं उसकेस में आपका ये आपका इंजर हो सकती है कुँछी इंफिर रेक्टल नव एंड वैसल तो यह आपका मैंड मैंन है कि आपको इस रेक्टल फोसा के अंदर बनता कैसे उसकी बावंडरी कहका है और कैसे कैसे कंटेंट है ठीक है तो आप डाइगर अब बनाईएगा और आप इनको रिपर्जेंट कीजिएगा तो आप बहुत क्रिम टाइम के अंदर बहुत कम एफ्रेट के बाद आपको इसी याद हो सकते हैं तो इससे आपको अच्छा डिया लगा है इस वीडियो से तो वीडियो को देखने के लिए थेंक यू बाई